हेलो दोस्तों, आपको स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा कि मुझे कैसे Copyright Strike जो है वो मिला। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे मुझे एक मेल आया है यूट्यूब की तरफ से, तो मैंने ओपन किया। यहाँ पे लिखा है कि copyright claim was created for content. ये जो आया है मिभी रोम ब्लूटूथ अनबॉक्सिंग जो वीडियो मैंने डाला था उसी के रिगार्डिंग आया है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि किस किस मतलब किस कारण आया है। तो ये यहाँ पे मेंशन किया गया है कि एक सॉन्ग मैंने यूज किया था थर्टी सेकेंड। देखिए ज़्यादातर यूट्यूब में ये होता है कि अगर आप कोई सॉन्ग यूज करोगे, छोटा सा सॉन्ग, बॉलीवुड सॉन्ग हो या किसी भी सॉन्ग, तो थर्टी सेकेंड तक अगर यूज आप करते हो तो आपको कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं लगेगा। अगर आप थर्टी सेकेंड्स के बाद आप करते हो, यानी कि ज़्यादा टाइम लेते हो उस सॉन्ग्स को यूज करते हो, तो आपको कॉपीराइट क्लेम लगेगा। लेकिन मैंने थर्टी सेकेंड्स के नीचे ही यूज़ किया, फिर भी मुझे कॉपीराइट क्लेम लग चुका है। तो अब यहाँ पे भी देख लीजिए, यहाँ पे ऑलरेडी मैं कॉपीराइट क्लेम जो है रिमूव कर चुका हूँ, तो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो कैसे मैंने रिमूव किया तो उस विषय में अगर आपको वीडियो चाहिए तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, वो भी मैं अपलोड कर दूंगा। बाकी आप यहाँ पे देख लीजिए किसने मुझे Copyright Strike डाला था। तो ये मुझे एक सॉन्ग मैंने यूज़ किया था वाई आर एफ म्यूजिक तरफ से, एक जो सॉन्ग था वो सॉन्ग था बोलना हल्के हल्के करके, तो उसी सॉन्ग को मैंने यूज़ किया था। थर्टी सेकेंड्स थर्टी सेकेंड्स भी यूज़ नहीं किया था, बस बीस मिनट तक, सॉरी बीस सेकेंड तक यूज़ किया था। तो उसी के रिगार्डिंग भी मुझे Copyright Strike आ गया। और ये Copyright Strike नहीं है, ये कॉपीराइट क्लेम है। तो मतलब अगर ही मैं ये जो म्यूजिक होता है तो वो अगर इसमें वीडियो में रहने देता हूँ तो ये जो व्यूज़ है और जो भी इसमें अर्निंग होगा तो वो ये सारा ये जो कंटेंट क्रिएटर है उसके पास चला जाएगा। तो मैंने इसको क्या किया, आपको अभी मैं लैपटॉप की तरफ से लेके आपको बता रहा हूँ कि कैसे आपको जो पूरा डिटेल है वो आपको देखता हूँ। तो दोस्तों सिमिलरली यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे मैंने अभी मेरे लैपटॉप पे आया हूँ, तो देखिए यहाँ पे भी जो मिभी रोम ब्लूटूथ करके जो मैंने डाला था तो उसमें भी अभी ये कॉपीराइट क्लेम करके यहाँ पे दिख रहा है। आप देख लीजिए, this video found content copyright claims. तो जब उसी पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आप देख लीजिए जो जो सारा डिटेल है, मतलब कॉपीराइट क्लेम कैसे होता है, यहाँ पे लिख रहा है कि नॉट अफेक्टेड, और यहाँ पे लिख रहा है कि इनएलिजिबल, मतलब जो भी अर्निंग्स होगा वो जो क्रिएटर होता है ना, ओरिजिनल क्रिएटर, उसके पास चला जाएगा। मतलब देखिए छोटा सा मिस्टेक के कारण क्या हो रहा है। और यहाँ पे जो जिस सॉन्ग के कारण Copyright Strike लगा है वो भी मेंशन किया है कि बोलना हल्के हल्के जूम बराबर जूम एक मूवी था, उसी में उसी का Copyright Strike लगा है। और यहाँ पे अब आप देख लीजिए कि इसमें लिखा है मोनेटाइज्ड इन सम टेरिटरीज, और मतलब किस टाइम के बीचों बीच Copyright Strike लगा है वो भी यहाँ पे मेंशन किया गया है कि तीन पचास से लेकर चार छब्बीस तक जो ये पार्ट मैंने यूज़ किया है वीडियो में, यानी कि जो म्यूजिक मैंने यूज़ किया है उसी के रिगार्डिंग ये स्ट्राइक लगा है। और यहाँ पे भी लिखा है कि copyright owners Y R F music on behalf of Yash Raj films. तो ये सारी जो डिटेल मतलब मेंशन किया गया है यहाँ पे। तो मैंने इसमें सिलेक्ट एक्शन में क्लिक करके ऑलरेडी कॉपीराइट क्लेम जो है वो रिमूव कर चुका हूँ। तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। लेकिन मैं आपको दोस्तों ये बताना चाहता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है ना, आ, मतलब पॉलिसी है कि थर्टी सेकंड्स तक आप कोई भी म्यूजिक यूज कर सकते हो, लेकिन देखिए थर्टी सेकंड भी नहीं हुआ है मैंने म्यूजिक यूज किया और उसी में भी मुझे कॉपीराइट क्लेम लग चुका है। तो ये यूट्यूब की बहुत ही बड़ी गलत ये भी मान लो कि ठीक है। तो आपको दोस्तों रिकमेंड करूँगा, जो अगर कोई भी कॉपीराइट क्लेम म्यूजिक आप यूज करते हो तो हमेशा वो देख लीजिए कि कॉपीराइट फ्री है या नहीं, क्योंकि ज़्यादातर बात ये होता है कि अगर कोई भी म्यूजिक आप यूज करते हो तो वो कॉपीराइट क्लेम नहीं होता है और बा, बाद में आपको कॉपीराइट क्लेम उसी म्यूजिक के दौरान आ सकता है। तो बस ये थी कुछ बातें आपको इस वीडियो के दौरान बताना चाहता हूँ। तो अगर आप चाहते हो कि कॉपीराइट क्लेम को कैसे रिमूव किया जाए तो आप इस वीडियो में मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और दूसरे साथ शेयर भी कीजिए। अगर आपका कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। बाय।